बीजेपी नेता और रादावर से प्रत्याशी कर्णदेव कंबोज ने कॉंग्रस के पूर प्रदेश अधक्ष रहे अशोक तवर के पार्टी छोड़ने पतंच कसा है कॉंग्रस में आज सिर्फ फुटवल की इस्तिती बनी हुई है यह उनका कहना है कॉंग्रस के नेता चुनाओं को गंभीरता से नहीं लेकर एक दूसरे को ही निप्टाने में लगे हुए है उन्होंने कहा कि प्रदेश में कॉंग्रस की जो सीट बची थी इन हालातों में उनका प्रदेश सफाया होना तै है और ऐसे में बीजेपी का कॉंग्रस मुक्त का सपना साकार होता नजर आ रहा है देखे कांग्रस में जिस परकार से एक दूसरे का सिर्फ ओडने की स्थिती सिर्फ उटैल की स्थिती वहाँ है तो उसका स्थिति है उससे ये साबित होता है कि कॉंग्रस जो आनू वापस में उलजी हुई है और वापस में एक दूसरे को निप्टाने पर लगे हुए है इसलिए मैं कहा हुआ हूँ कि भारतिया जनता पालिटी के मुकाबले में कोई पालिटी आज दिखा ही नहीं दे रह हुआ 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 है